जय हिंद। तो आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे भारत के प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू जी के बारे में। साथ ही साथ ये भी जानेंगे कि बच्चे इनको प्यार से चाचा नेहरू क्यों कहते थे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सबसे पहले इनके जन्म की बात करें, 14 नवंबर अठारह सौ नवासी, एटी एटी नाइन, चौदह नवंबर अठारह सौ नवासी इलाहाबाद में इनका जन्म हुआ था, कश्मीरी पंडित ब्राह्मण के परिवार में। बात करते हैं इनके निधन की, 27 मई उन्नीस सौ चौंसठ नई दिल्ली में। पिताजी का नाम था मोतीलाल नेहरू, इनकी माताजी का नाम स्वरूप रानी नेहरू। पंडित जवाहरलाल नेहरू जी के पिताजी का नाम मोतीलाल नेहरू, माताजी का नाम स्वरूप रानी नेहरू। अब देखिए, मोतीलाल नेहरू जी की तीन संतान, एक पंडित जवाहरलाल नेहरू और इनकी दो बहनें थी। बड़ी बहन थी विजया लक्ष्मी पंडित और दूसरी बहन कृष्णा हठी सिंह। इनकी दोनों बहनें का नाम, बड़ी जो थी विजया लक्ष्मी पंडित और दूसरी बहन कृष्णा हठी सिंह। बात करते हैं पंडित जवाहरलाल नेहरू जी की पत्नी का नाम कमला नेहरू। अब इनकी शादी 8 फरवरी 1916 ईस्वी को हुई थी। पंडित जवाहरलाल नेहरू जी के बच्चे की बात करें तो इनकी एक लड़की इंदिरा गांधी, तो इंदिरा प्रियदर्शनी, बाद में इनका नाम इंदिरा गांधी हुआ। तो बच्चे कितने पंडित जवाहरलाल नेहरू जी के? एक इंदिरा गांधी। गांधी जी से पहली बार मिले साल 1916 में। गांधी जी इनसे 20 साल बड़े थे। गांधी जी की एक बात से प्रभावित हुए थे, वो बात क्या है, बढ़िया से सुनिएगा। गलत की न केवल निंदा की जाए बल्कि विरोध करना चाहिए। गांधी जी की एक बात से बहुत प्रभावित हुए और वो बात है कि गलत की न केवल निंदा की जाए बल्कि विरोध करना चाहिए। 1921 में नेहरू जी पहली बार जेल गए। साल उन्नीस सौ उनतीस के पहले इनकी भूमिका गौण थी। गांधी जी जब 1920 में जेल में थे तो इनके बारे में अपनी आत्मकथा में कहीं कोई जिक्र नहीं था, यानी कि इनकी भूमिका क्या थी साल उन्नीस सौ उनतीस के पहले बिल्कुल कम थी। इनके पिता की मृत्यु साल 1931 में हुई। अगर आपका क्वेश्चन पूछेगा कि पंडित जवाहरलाल नेहरू जी के पिताजी की मृत्यु कब हुई, यानी मोतीलाल नेहरू जी की साल 1931 ईस्वी में। इसके बाद चाचा नेहरू गांधी जी के करीब आ गए। कुछ प्रमुख पुस्तक की बात करें, डिस्कवरी ऑफ इंडिया, An autobiography, glimpse of world history, ये तीन महत्वपूर्ण किताब कम से कम आपको मालूम होना ही चाहिए। पहला डिस्कवरी ऑफ इंडिया, दूसरा एन ऑटोबायोग्राफी और तीसरा ग्लिम्स ऑफ वर्ल्ड हिस्ट्री। अब बच्चे इनको प्यार से चाचा नेहरू क्यों कहते थे, आइए इस बात को समझते हैं। चाचा नेहरू का विचार बच्चों के प्रति क्या था वो ध्यान से सुनिएगा। बच्चे किसी भी समाज के मूल नींव होते हैं, इसलिए उनका पालन पोषण उपयुक्त वातावरण में किया जाना चाहिए। ये विचार चाचा नेहरू का था और ये बच्चों से प्यार करते थे। और ये विचार बेहद ही महत्वपूर्ण हुआ कि बच्चे किसी भी समाज के मूल नींव होते हैं, इसलिए उनका पालन पोषण उपयुक्त वातावरण में किया जाना चाहिए। तो आज की इस वीडियो में मैंने थोड़ी सी जानकारी चाचा नेहरू जी के बारे में दिया। जय हिंद, वंदे मातरम।